आपको income tax audit report के फॉर्मेट 3CD में GST और जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल से रिलेटेड जो डिस्क्लोजर देना था उसे सरकार ने डेफर कर दिया है, जिसके बारे में कि हम इस न्यूज़ में डिस्कशन करेंगे। Taxheal डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर मैं CA SATBIR SINGH आपका स्वागत करता हूं। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। यह है income tax audit report form number 3CD का क्लोज तीस सी, जो कि यह कहता था कि यदि आप अवॉइडेंस एग्रीमेंट में एंटर करते हैं as per section 96 of income tax act, तो उस केस में आपको यहाँ पे ये डिस्क्लोजर देना था कि अवॉइडेंस एग्रीमेंट का नेचर क्या है और जो टैक्स बेनिफिट है प्रीवियस ईयर में जो हुए हैं एग्रीगेट सभी पार्टी से, वो उसका कंसोलिडेटेड अमाउंट आपको यहाँ पे दिखाना था। इसके अलावा income tax audit report form number 3CD में ये क्लोज नंबर 44 दिया गया था, जहाँ पे कि आपको टोटल एक्सपेंडिचर का ब्रेकअप देना था, भले ही कोई कोई टैक्स पेयर GST एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड हो या फिर ना हो। यहाँ पे आपको टोटल एक्सपेंडिचर दिखाना था ड्यूरिंग द ईयर जो हुआ है। इसके अलावा यदि आप GST एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं तो आपको एक्सपेंडिचर दिखाना था उन गुड्स या फिर सर्विस से रिलेटेड जो कि एग्जेम्प्ट हैं GST से। इसके अलावा जो एक्सपेंडिचर कॉम्पोजिशन स्कीम से रिलेटेड है वो आपको दिखाना था। Relating to other registered entities यहाँ पे आपको एक्सपेंडिचर दिखाना था और टोटल पेमेंट जो आपने की है रजिस्टर्ड एंटिटीज़ को वो यहाँ पे आपको दिखानी थी। इसके अलावा वह एक्सपेंडिचर जो कि आपने एंटी उन एंटिटी से रिलेटेड है जो कि GST एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर नहीं है उसका डिस्क्लोजर आपको यहाँ पे दिखाना था। अब CBDT के द्वारा यानी कि central board of direct taxes के द्वारा circular number nine oblique two thousand nineteen issue किया गया है ऑन फोर्टीन ऑफ मई 2019, जिसमें कि ये ऑर्डर इशू किया गया है under section 119 of income tax act 1961, जिसमें कि CBDT को बहुत सी रिप्रेजेंटेशन मिली थी कि क्लोज थर्टी सी यानी कि जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल और क्लोज 44 यानी कि GST से रिलेटेड जो डिस्क्लोजर है उसे डेफर कर दिया जाए। इसलिए CBDT ने इस डिस्क्लोजर को डेफर कर दिया है 31 मार्च 2020 तक। इस प्रकार आपको टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में GST से रिलेटेड जो एक्सपेंडिचर आपको दिखाना है क्लोज 44 और जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल से रिलेटेड डिस्क्लोजर जो आपको दिखाना था क्लोज थर्टी सी में उसे डेफर कर दिया गया है। इस सर्कुलर को डाउनलोड करने के लिए लिंक इस न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आज की इनकम टैक्स की न्यूज़ आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। कृपया लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं या शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी इनकम टैक्स की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। GST, टैक्स और फाइनेंस के रेगुलर अपडेट के लिए आप taxheal की मोबाइल ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है।